अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबका? I hope सब ठीक ठाक होंगे और खुशबाश होंगे। आज के vlog में मैं आपके साथ दो न्यूज़ शेयर करने वाली हूँ। पहली न्यूज़ है, बच्चों का रिज़ल्ट आ गया। आप सभी को पता है रमज़ान में हो रहे थे बच्चों के फ़ाइनल पेपर। मैंने आप सबके साथ शेयर किया था कि रूटीन बहुत ही ज़्यादा टफ़ हो गई हुई थी, तो फाइनली बच्चों का रिज़ल्ट आ गया है। अल्हम्दुलिल्लाह बच्चे अच्छे नंबरों से क्लियर हो गए हैं, नेक्स्ट क्लास के लिए प्रमोट हो गए हैं और अच्छे रिमार्क्स आए हैं दोनों के टीचर्स की तरफ से। और अब एक ग्रेड वन के लिए और एक प्री स्कूल के थर्ड ईयर के लिए प्रमोट हो गए हैं। तो यहाँ पे सारे पेपर्स उन्होंने हमें कलेक्ट करके साल भर में जितने भी सरप्राइज़ टेस्ट वगैरह हुए थे वो दे दिए थे कि आपके बच्चे की जो भी प्रोग्रेस रही है वो आप देख सकते हैं। तो ये हमें सारा का सारा रिज़ल्ट के साथ ही मिल गया हुआ था। और साथ में हमें स्कूल लीविंग सर्टिफिकेट भी इशू हुआ था, जो कि बड़ी अनयूजुअल चीज़ थी हमारे लिए, क्योंकि यूजुअली क्या होता है कि लिविंग सर्टिफिकेट की ज़रूरत तब पड़ती है जब आप स्विच कर रहे होते हैं स्कूल या कहीं शिफ्ट कर रहे होते हैं, तो नए स्कूल में एडमिशन के लिए ज़रूरत पड़ती है। तो स्कूल की तरफ से हमें ख़ुद ही मिल गया था, हमने इसके लिए अप्लाई नहीं किया हुआ था। ये सबको ही मिला था, ऐसा नहीं है कि हमें ही मिला है। तो हम कहीं भी ना शिफ्ट कर रहे हैं, ना स्विच कर रहे हैं, ना जगह शिफ्ट कर रहे हैं कि हमें इसकी ज़रूरत हो। ये सिर्फ प्री स्कूल के लिए है, मतलब प्री स्कूल से प्राइमरी स्कूल में शिफ्ट कर दिया गया है बच्चा, उसका लिविंग सर्टिफिकेट है। और एक और चीज़ जो अजीब सी लगी हमें वो ये कि अब जो है प्री स्कूल हमारे बच्चे का एक का कंप्लीट हो गया हुआ है, तो दूसरा प्राइमरी स्कूल के लिए ना री एडमिशन हुआ है। मतलब जैसे हम पहले स्कूल होते थे ना कि वन से टेन तक का अगर स्कूल है तो एक ही दफ़ा एडमिशन होता था और बच्चा चलता जाता था चलता जाता था। अब यहाँ पर प्राइमरी अलग हो गया है, प्री अलग हो गया हुआ है और सेकेंडरी लेवल अलग हो गया हुआ है। सब में आपको अलग अलग से एडमिशन पे करना होता है। तो यहाँ पे बच्चों का रिज़ल्ट है। और दूसरा अच्छी चीज़ इस स्कूल में ये लगी मुझे कि रिज़ल्ट कार्ड जो है उसमें काफ़ी सारे पोर्शंस बनाए हुए थे और सब में रिमार्क्स दिए हुए थे। बच्चा मैथमेटिक्स में कैसा है, विजुअल में कैसा है, पर्सनल हाइजीन में कैसा है और आउटडोर एक्टिविटीज़ में कैसे परफॉर्म करता है, इंडोर एक्टिविटीज़ में कैसे परफॉर्म करता है, काफ़ी डिटेल से इन्होंने रिज़ल्ट बनाया हुआ था। ये तो जस्ट पेपर मैं आपको शो कर रही हूँ, इसके अलावा भी इन्होंने काफ़ी सारा रिपोर्ट कार्ड लंबा चौड़ा सा हमें बना के दिया था, जो कि बहुत अच्छा लगा। साथ में पिक्चर्स आई थी बच्चों की, जो भी इन्होंने स्कूल में पार्टिसिपेट वगैरह किए हुए थे फंक्शंस वगैरह में, वो सारी पिक्चर्स भी आ गई थी। और मज़े की चीज़ ये है कि इनके ना छोटी सी ग्रेजुएशन सेरेमनी हुई थी बच्चों की, pre school graduation, pre school की जो है ना पास आउट सेरेमनी कह लें। तो इसमें इनको उसी तरह जैसे ग्रेजुएशन में गाउन्स वगैरह पहनाए जाते हैं, इस तरह के गाउन्स पहनाए तो बहुत ही क्यूट लग रहे थे माशाल्लाह से सारे के सारे बच्चे। मज़ेदार तस्वीर थी बहुत ही।
तो बच्चों का रिज़ल्ट तो बहुत अच्छा आ गया था तो बच्चों को पार्टी तो बनती थी। प्रॉमिस किया हुआ था बच्चों को गिफ्ट्स ऑलरेडी हमने रमज़ान में ही ले दिए थे कि बच्चों का फ्री टाइम है तो बच्चे खेल लें। तब बच्चों को पार्टी की बारी थी तो बच्चों को जो जो चीज़ें पसंद थी, तीन बच्चे हैं अल्हम्दुलिल्लाह तो तीनों को उनकी पसंद की चीज़ें ले दी थी। ये डोनट्स मेरे बच्चों को बहुत पसंद हैं डंकिन डोनट्स के, और साथ में केक लिया था यूनाइटेड किंग से, और साथ में पिज़्ज़ा था तो बच्चों ने खूब इंजॉय करके खाया था। स्कूल की तरफ़ से हमें जो है ना बुक्स की लिस्ट वगैरह मिल गई हुई थी कि फ़लानी फ़लानी बुक्स हैं, जो भी फ़लानी आपको बुक स्टॉल से मिलेंगी, वो भी हमने लगे हाथों ले ली थी। ज़्यादा अगर आप देर कर दें तो अमूमन क्या होता है, बुक्स शॉर्ट हो जाती हैं। अभी भी इसमें एक दो बुक्स ऐसी हैं जो कि अभी पब्लिश के प्रोसेस में थी, अभी टाइम है उसके आने में, वन से वन वीक ऑलमोस्ट कह रहे थे कि टाइम लग जाएगा तो इसके बाद आपको मिल जाएंगी। तो बुक्स वगैरह ले ली थी, अब इन पे नाम वगैरह लिखने, कवर वगैरह चढ़ाने वाले रहते थे तो मैंने अभी कवर नहीं किया इनको कि वन सारा सेट कंप्लीट हो जाएगा बच्चों का तो फिर एक ही दिन बैठ के सब पे कवर चढ़ा दूँगी। अभी मैंने पेंसिल से सबके नाम लिख दिए थे ताकि अगर कोई बुक एक्सचेंज करने वाली है या दूसरी चेंज कराने वाली है तो वो चेंज हो जाए आराम से। यहाँ पे जा रहे हैं हम एयरपोर्ट। मेरी छोटी सिस्टर आई हुई थी पाकिस्तान, वो जा रही हैं पाकिस्तान से, तकरीबन हफ़्ता दस दिन हो गए थे, इतनी ही उनकी लीव थी पाकिस्तान के लिए, तो अब वो जा रही हैं। अल्लाह हाफ़िज़ कहना किसी अपने को जो बहुत थोड़े टाइम के लिए आपसे मिले बहुत ही मुश्किल लगता है। अल्लाह ताला उनको खुश रखे, आबाद रखे अपने घर में, आमीन। तो ये है जी नेक्स्ट मॉर्निंग। नेक्स्ट मॉर्निंग में नाश्ता वगैरह से फ़ारिग हुई थी तो पता चला जी आज होनी है वाटर टैंक और छत वाली टैंकी की सफाई। तो कॉल की हुई थी वर्कर्स को, तो वो आ गए हुए थे सफाई करने के लिए और हमें इन्फॉर्म नहीं किया गया था। तो ये मेरी किचन की कंडीशन देख लें, सारे के सारे बर्तन सिंक के अंदर बस जो है जमा होते जा रहे हैं, जमा होते ही जा रहे हैं। और बिल्कुल सुबह दस बजे तकरीबन पानी बंद कर दिया गया था, तो बिल्कुल ना खाने के लिए कुछ था ना बनाया था। तो फिर भी मैंने नेस्ले का केन खोल के सिर्फ खाना चढ़ाया था, दाल चावल, और ये शाम के तकरीबन छः साढ़े छः हो गए हुए थे और इसी में मेरा आधा केन लग गया था बीस लीटर वाली बोतल में से। और ये मैं आपको दिखाती हूँ, हमारे अभी पानी नहीं आया था तो ये हमने पड़ोसियों के टैंक में से पानी का पाइप लगा के अपने टैंक में थोड़ा सा पानी डाल रहे थे ताकि रात का गुजारा हो जाए। मे बी रात में पानी आ जाए, मे बी सुबह आए, तो रात कैसे गुजरेगी। दिन में वैसे ही पानी के बगैर गुजारा किया था, पानी की सही मानों में कदर आ गई थी इस दिन। आप भी ज़रूर कमेंट्स में बताइएगा किस किस के साथ ऐसा इंसिडेंट हुआ है कि इंसिडेंटली पता चला हो कि घर में पानी नहीं है या इस तरह काम होना है टैंक्स वगैरह का, और सारा दिन बग़ैर पानी के सख्त गर्मी में आपको गुजारना पड़ा हो।
सारा दिन वेट कर कर के गुज़र गया हुआ था। तकरीबन छः बजे मैंने शाम में दाल चावल चढ़ाए थे, झटपट से बन जाते हैं। और सारा किचन मेरा उल्टा पड़ा हुआ था और इसके बाद जब पड़ोसियों से पानी लिया तो फिर मोटर चली थी तो फिर मैंने सारे बर्तन वगैरह वॉश किए थे और मगरिब हो गई हुई थी मुझे इसी के अंदर। और बंदा ना रोने वाला हो जाता है ऐसी कंडीशन हो, बच्चे भी खाना मांग रहे हैं आपसे और वॉशरूम जाना है, नहाना है, मामा गर्मी लग रही है और समझ नहीं आती बंदे को बंदा क्या जवाब दे बच्चों को। तो थोड़ा बहुत टब्स वगैरह में पानी था तो उससे वॉशरूम वगैरह का तो काम हो गया हुआ था, लेकिन साफ़ सफाई बिल्कुल नहीं हुई हुई थी घर की। जब तक अच्छा सा घर साफ़ सुथरा ना हो, किचन ख़ासकर साफ़ ना हो तो घर बहुत ही ज़्यादा गंदा लगता होता है, मैसी लग रहा होता है। लगता है जैसे दस पंद्रह दिन हो गए घर में कोई सफाई नहीं हुई। यहाँ पर जी मेरा खाना रेडी हो गया, मैंने बनाए थे तड़के वाले चावल और साथ में साबुत मसूर, दाल चावल, सादे से और कुछ भी नहीं बनाया था साथ में। और इसी के साथ जी आज का vlog एंड करूँगी। I hope आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा किस किस के साथ ऐसा इंसिडेंट हो चुका है इंसिडेंटली, तो ज़रूर शेयर कीजिएगा मेरे साथ। मिलूँगी आपको नेक्स्ट vlog में। अल्लाह हाफिज़।